हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे धनीया पुदीना और आम की चटनी। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और झटपट बन भी जाती है। तो यहाँ पे हम लिए हैं दो आम, जिसको हम छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिए हैं। यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्ची है और धनीया पुदीना आधा आधा कप है और स्वाद के अनुसार नमक। इसको हम मिक्सी जार में रख कर के पीस लेंगे। तो ये झटपट बन भी जाती है ये चटनी और खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगता है। तो इसको हम पीस लेते हैं। तो पहले मैं आम डाल दी हूँ और इसको पीस ली हूँ। देख सकते हैं थोड़ा सा दरदरा। इसी में हम धनिया पत्ता और पुदीना डाल देंगे, जिसको हम अच्छे से धो करके ले लिए हैं। और स्वाद के अनुसार नमक लिए हैं, वो भी डाल देंगे। अब इसको हम बहुत ही अच्छे से पीस लेते हैं। यहाँ पे हमारा चटनी बन करके रेडी है, देख सकते हैं आप लोग। और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोगों को ये Aam Dhaniya pudina ki Chatni कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। देख सकते हैं कितना गाढ़ा बना है। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मैं नहीं करूँगी, गाढ़ा चटनी भी ठीक लगता है खाने में। तो आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि चटनी की रेसिपी कैसी लगी।